हेलो प्रेंड्स ये बाला जी कैसे हो आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे काश मेरा कि दुनियमा आपका स्वागात है फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं ठंडी ठंडी बच्चो या बड़ो की सब की फेवरेट फ्रूटी तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना जिसको मैंगो पसंद नहीं है वो भी मैंगो से फ्रूटी बना के फ्रूटी पी सकता है तो चली स्टार्ट करते हैं, वो भी सिंपल स्टाइल से बनाएंगे हम, कोई भी बना सकता है, तो चली स्टार्ट करते हैं, इसके लिए मैंने दो पके आम और एक कच्चा आम लिया है, कच्चा आम अब कोई भी ले सकते हो, मैंने ये तोता पूरी आम बोलते हैं, वो लिया है और यह केसल लिया है पका वैसे आपकी जो मर्जी हो आप ले सकते हो तो चली स्टार्ट करते हैं हम बनाना हमें इसे कट कर लेना है पेरी को मैंने कट कर लिया है अभी हम आगे ही प्रोसेस करेंगे अभी हम ग्राइड करेंगे पहले हम पका हुआ आप ग्राइड करेंगे फुरा सा हम पानी इसमें एड करेंगे करीब तीन चमच तो ट्यार है फ्रैंज मैंगो पल्स एक बॉल में हम ट्रांसपर कर देंगे आम कच्चे आम को ग्राइड करेंगे आदी कटोरी हम पानी एड करेंगे अभी हम ग्राइड करेंगे अब यह हम इसे बॉल में निकाल देंगे अभी हम आगे के प्राइड में फीजाएड मीं हम आगेDer में प्रॉश्चित करेंगे अभी हम आगेगी प्रॉसेस करेंगे ने गैस ओन करेंगे पाके हुए आम का पल्प एड़ करेंगे अब हम कच्चे आम का पल्प एड़ करेंगे लो फ्लेम पे ही हमें पक्काना है आगी कटोरी मैंने इसमें पानी अट किया है यह पानी अब हम इसमें डाल देंगे शाइनी नव हो जाए तब तक हमें इसे पक्काना है लो टू मीडियम फ्लेम रखना है हमें पांच मिलिट हो गई है अभी हम इसमें चीनी अट करेंगे चीनी हम एक कटोरी लेंगे चीनी आप ज्यादा कम कर सकते हो फुरूटी खटी मिठी रहती है इसलिए हमने एक कटोरी अट की है अगर आपका आम मीठा हो ज्यादा तो चीनी आप कम लीजे अगर खटा हो तो चीनी आप ज्यादा लीजे और तीन-चार मिलिट हम पकाएंगे तो देखके पता चल जाएगा मतलब बन गया है अभी तो हम इसमें एक चमच विनेगर एड करेंगे अगर आपको एक मैने तक स्टोर करना हो तो आप इसमें विनेगर एड कीजे नहीं तो आप इसमें निम्डु का जूस भी एड कर सकते हो एक चमच मैं इसमें विनेगर एड कर रही हूँ गयास ओफ करेंगे हम विनेगर एड करेंगे तो एक मैने तक आप इसे स्टोर कर सकते हो नहीं तो इसे आप दस दिन के लिए तो स्टोर कर सकते हो अब यह मैं अच्छे से मिक्स करना है बाद में हम इसे चन्नी से चान लेंगे तो तया है अभी हम ठंडा होने के बाद इसे चान लेंगे अभी हम चान लेंगे एक चलनी लेंगे अभी हम इसमें एक लिटर पानी आड़ करेंगे अगर आपको ऐसे ही स्टोर करना हो तो इसी स्टेज पर आपको स्टोर करना है इसे वन मंद के लिए स्टोर करने के लिए या तो एक चमच आपको निम्बू का जूस एड़ करना है या तो आपको एक चमच विनेगर एड़ करना है अभी हम इसमें ये मैंगो पल्प एड़ कर देंगे मैंगो जूस इससे हम अभी फ्रूटी बनाएंगे इसमें आमें करीब एक लिटर पाणी आड़ करना है आप इसमें आपके टेस्ट के हिसाब से इसमें आप पानी एड़ कर सकते हो चलिए फ्रेंट सव करेंगे ठंड़ ठंड़ फ्रूटी तो तयार है फ्रेंट्स ठंड़ ठंड़ फ्रूटी अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राब किजेगा मुझे आपके सपोर्ट की बहुत जरूते सपोर्ट जरू सकीजेगा मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू फ्रेंट्स कर दो यूियो झाल। श्रावस, कर दो चूपने के लिए सकाथ के लिए सब्सक्रावस, आपके लिए सहां हो lot झाल।